भारत में अलग अलग जगहों पर अलग अलग जो खेती है वह किया जाता है किसान साथियों, लेकिन खेती में क्या होता है कि कोई फिक्स नहीं रहता कि फसल आपका अच्छा ही होगा या फिर आप उससे प्रॉफिट करने ही वाले हैं। कई बार तो हमारा जो प्रोडक्शन है वह अच्छा आ जाता है किसान साथियों, लेकिन कई बार क्या होता है कि प्राकृतिक आपदाओं से, जैसे कि सूखा हो गया, बाढ़ हो गया और भी काफ़ी सारी प्राकृतिक आपदाओं के चलते हमारा फसल जो है पूर्ण रूप से खराब हो जाता है और किसान जो है पूर्ण रूप से बर्बाद भी हो जाता है। तो इसी को देखते हुए जो है किसान साथियों, सरकार ने एक योजना लाया हुआ है जिसका नाम है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, जिसमें आप जो है किसान साथियों अपने फसल का बीमा करा सकते हैं। प्राकृतिक आपदा जैसे कि आती है तो उसमें आपको जो है पूर्ण रूप से नुकसान नहीं होगा किसान साथियों, जितना नुकसान हुआ रहता है उसका जो है भुगतान जो बीमा कंपनी है वह करती है किसान साथियों। जिसमें आपको जो प्रीमियम है किसान साथियों वो इतना कम जानबूझकर रखा गया है जिससे हर किसान आसानी के साथ करा सके और फसल नुकसान होने की परिस्थिति में उसको एक अच्छा खासा जो भुगतान है वह मिल सके। तो क्या है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, जानेंगे आज की इस वीडियो में, लेकिन उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो किसान साथियों, आज की इस वीडियो में हम पूरे डिटेल में बात करने वाले हैं कि क्या है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, कौन कौन से किसान इसमें जो है आवेदन कर सकते हैं, कौन कौन सा जो डॉक्यूमेंट है वह आपको लगने वाला है, कौन कौन सा फसल का जो है आप बीमा करा सकते हैं, इसमें प्रीमियम कितना भरना होता है, प्रीमियम बिल्कुल ना के बराबर भरना होता है किसान साथियों, जिससे हर किसान इसको आसानी से यह बीमा को करा सके। बीमा का जो लाभ है वह आपको कौन कौन से परिस्थिति में मिलने वाला है, के बारे में डिटेल में बात करेंगे। बीमा कब और कहाँ करा सकते हैं इसके बारे में पूरे डिटेल में बात करेंगे, और साथ में फसल नुकसान हो जाता है तो उसको क्लेम किसी किस तरीके से आपको जो है कर सकते हैं उसके बारे में हम डिटेल में जानकारी जानने वाले हैं। तो चलिए किसान साथियों शुरू करते हैं। तो जैसे कि किसान साथियों, हम कार है, बाइक है, इसका बीमा कराते हैं जिसमें कुछ दुर्घटना हो जाता है, वैसे परिस्थिति में जो बीमा कंपनी है वह उसका जि, जितना परसेंट के हिसाब से नुकसान हुआ रहता है उस हिसाब से उसका जो है भुगतान करता है। सेम उसी तरीके से जो फसल बीमा है वह भी होता है किसान साथियों। आपका जो फसल है वह प्राकृतिक रूप से किसी आपदा से खराब होता है तो उसका जो है किसान साथियों जो लाभ है वह आपको मिलने वाला है। तो कौन कौन से किसान इसमें जो है बीमा करा सकते हैं, तो चाहे आप औरत हो या फिर आदमी हो, चाहे आप छोटे किसान हो, बड़े किसान हो, सभी इसमें जो है बीमा करा सकते हैं। चाहे आप कर्जदार हो या फिर बगैर कर्जेदार हो, या फिर आप जो है लीज पर जमीन लिए हुए हैं, बटाई पर किसी दूसरे का खेती में आप जो है खेती कर रहे हैं, वैसे परिस्थिति पर भी आप इसमें जो है बीमा करा सकते हैं। आवश्यक दस्तावेज की अगर हम बात करें किसान साथियों,
तो दस्तावेज में आपको जो है किसान साथियों बैंक का जो विवरण है वह लगने वाला है, साथ में पहचान पत्र जैसे कि आधार कार्ड है, वोटर आईडी कार्ड है, इस तरीके से पहचान पत्र लगने वाला है और साथ में आपको खेत का विवरण, खसरा नंबर आदि
हो जाता है। इस तरीके से छोटा मोटा कुछ डॉक्यूमेंट लगने वाला है किसान। तो कौन कौन से फसलों का जो बीमा है वह होता है, तो अलग अलग क्षेत्र के हिसाब से जो है किसान साथियों फसल अलग अलग होती है, जिसको डिसाइड जो है राज्य सरकार करती है। अगर ऑल ओवर देखा जाए तो सौ से ऊपर जो फसलें हैं जिसका आप बीमा करा सकते हैं, जिसमें आप अनाज वर्ग में जैसे कि ले सकते हैं, धान है, गेहूं है, ज्वार है, इस तरीके से तिलहन में है, बागवानी में भी काफ़ी सारी जो फ़सलें हैं उसमें आप जो है उसका आप बीमा जो है निश्चित रूप से करा सकते हैं। आप जो भी फ़सल ले रहे हैं उसकी आप जो है जानकारी ले सकते हैं या फिर इसका ऑफिशियल जो पेज होता है P M F B Y dot gov in पर आप जो है किसान साथियों जाकर आप उसमें जानकारी ले सकते हैं या फिर इसका toll free number भी आता है वन ट्रिपल फोर सेवन, उसमें भी आप किसी भी तरीके से इसका जानकारी जो है ले सकते हैं अपने फ़सल के बारे में या फिर बीमा के बारे में। तो मेन जो बात होता है किसान साथियों वह है प्रीमियम कितना भरना पड़ता है। किसानों को ज़्यादा तो प्रीमियम भरना नहीं पड़ता, तो बिल्कुल ना के बराबर आप कह सकते हैं किसान साथियों, ना के बराबर जो प्रीमियम है वह भरना होता है अलग अलग सीजन के हिसाब से। जैसे खरीफ के सीजन में आपको जो है किसान साथियों दो परसेंट प्रीमियम भरना होता है। रबी के सीजन में आपको जैसे कभी रबी के सीजन आने वाला है उसमें आप बीमा करा सकते हैं, उसमें जो है किसान साथियों आपको डेढ़ परसेंट जो प्रीमियम है भरना पड़ता है। और बागवानी और वार्षिक जो फसलें होती है किसान साथियों जैसे केला, पपीता, अमरूद हो गया, इस तरीके से फसलों के लिए आपको पाँच परसेंट का प्रीमियम भरना होता है। बाकी का जो प्रीमियम है वह जो सरकार है वह स्वयं भरती है किसान साथियों। प्रीमियम को इस वजह से कम रखा गया है ताकि छोटा बड़ा कोई भी किसान और हर किसान आप इसमें जो है बीमा करा सके, इस वजह से बहुत ही कम रखा गया है। तो बीमा का लाभ आपको कौन कौन से परिस्थिति पर मिलने वाला है किसान साथियों? तो सबसे पहले बीमा जो है किसान साथियों, आपने जब बुआई कर दी वहां से लेकर आपका जो फसल है वह कटाई होने तक और कटाई होने के बाद भी जो है किसान साथियों लगभग चौदह दिन फसल आपका मान के चलो सूख जाने तक, इस बीच में किसी भी तरीके से कोई भी आपदा आती है, जैसे कि आप जो है कह सकते हैं किसान साथियों तेज बारिश हो गया, आंधी आ रही है, बवंडर आ रहा है, ओले पड़ रहे हैं, आग लग जाना, या फिर कई बार कई सारे कीटों का अचानक सा अटैक हो जाता है, जैसे कि एक बार टिड्डा का जो है अटैक हुआ था किसान साथियों, अधिक बारिश होना, सूखा पड़ना, इस तरीके से जो जितने भी मान के चलो जो प्राकृतिक रूप से आपदा आती है जिसको रोका नहीं जा सकता, हम उसको रोक नहीं सकते, इस परिस्थिति में आपको जो बीमा है उसका लाभ मिलने वाला है किसान साथियों। कई बार क्या होता है कि कई लोग जानबूझकर किसी दूसरे के खेत में कुछ अनहोनी कर देते हैं या फिर कुछ फसल को बर्बाद कर देते हैं, तो वैसे परिस्थिति में आपको जो बीमा है वह नहीं मिलने वाला किसान साथियों। इसी में जो कर्जदार किसान है किसान साथियों, उसमें क्या होता है कि उसका जो फसल है, एक बार जो फसल उसने लगाया हुआ था तो बार बार वही फसल का उसका जो है बीमा होता रहता है किसान साथियों। तो उस समय पर जो है किसान साथियों आप अपना फसल जो है अवश्य चेंज करा ले, नहीं तो आपको बीमा क्लेम करते समय प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर आप सोचेंगे कि मैंने तो ये फसल लगाया हुआ था और इसका बीमा मिला हुआ है तो मेरे को क्यों नहीं मिला, इस तरीके से भी समस्या आती है। तो आप उसमें जो है अपना फसल अवश्य चेंज करा ले। बीमा कब और कहाँ करा सकते हैं? तो दो सीजन होती है हमारी भारत में जो है किसान साथी। पहला जो सीजन होता है वह खरीफ का, तो खरीफ में आप जो है एक जुलाई से इकतीस जुलाई तक आप जो बीमा है वह करा सकते हैं। रबी का सीजन जैसे कि अभी आने वाला है, आप एक दिसंबर से जो है किसान साथियों इकतीस दिसंबर तक जो बीमा है वह करा सकते हैं। कई बार परिस्थितियों के हिसाब से जो डेट है उसको आगे भी जो है ले जाया जाता है, लेकिन आपको बीमा कराना ही है तो आप उसी डेट के बीच में आप बीमा करा सकते हैं किसान साथियों। और बीमा कहाँ करा सकते हैं तो
तो बीमा कराने के कई सारे ऑप्शन अवेलेबल है किसान साथियों, जैसे कि आप बैंक पर करा सकते हैं, कॉमन सर्विस सेंटर पर आप जो है करा सकते हैं, बीमा कंपनी मध्यस्थ A I D E app के माध्यम से आप जो है बीमा कर सकते हैं किसान साथियों, डाक विभाग के माध्यम से भी आप जो बीमा है वह कर सकते हैं। साथ में N C I P crop insurance app के माध्यम से भी आप जो बीमा है वह बहुत ही आसानी के साथ कर सकते हैं।
अब जो मुख्य बात है किसान साथियों वह है कि क्लेम किस तरीके से कर सकते हैं। तो जैसे कि
जैसे कि आपका जो फसल है वह नुकसान होता है, किसी भी तरीके से प्राकृतिक आपदा आती है, बाढ़ हो गया या फिर बवंडर आ गया या फिर आग लग गया या फिर सूखा पड़ गया, जिसकी वजह से आपका फसल जो है नुकसान हो गया, तो नुकसान होने के बहत्तर घंटे के अंदर आपको जो है किसान साथियों एजेंट को संपर्क करना होता है। उसके बाद जो एजेंट है किसान साथियों वह क्लेम करने का प्रोसेस आपको पूरा समझाएगा, उसके बाद आप जो है क्लेम कर सकते हैं। साथ में आपको जो है किसान साथियों फसल हानि का प्रमाण जो है फोटो आदि आपको लगने वाला है। अधिक जानकारी के लिए जो है किसान साथी इसमें toll free number 14447 पर आप संपर्क कर सकते हैं। चैट बूट पर जो है आप नंबर पर आप ऑनलाइन चैट कर सकते हैं, या फिर जो है किसान साथियों क्रॉप इंश्योरेंस ऐप है, इसका जो ऑफिशियल website है वहां पर जाकर आप अधिक जानकारी ले सकते हैं।
प्रोसेस जो है बहुत ही आसान होता है किसान साथियों और पारदर्शी होता है। आप इसके ऑफिशियल पेज पर भी जा सकते हैं और देख सकते हैं कि बीते वर्षों की कौन-कौन से वर्षों में कितने जो है भुगतान किया गया है। यह सब चीज़ आप पूर्ण रूप से जो ऑफिशियल website है उसमें उस पर जाकर देख सकते हैं। जिसमें जो है किसान साथियों जो भुगतान किया जाता है वह सीधा बैंक अकाउंट में जो आप पासबुक दिए हुए रहते हैं उस पर डायरेक्टली आपके खाते में भुगतान कर दिया जाता है। इसमें होता क्या है किसान साथियों कि आप सोचने वाली बात यह है किसान साथियों कि देखो प्रीमियम हमको बिल्कुल ना के बराबर भरना पड़ रहा है। फसल इसमें जो है किसान साथियों अच्छा अच्छा हो जाता है तो फिर तो कोई बात नहीं रहता, लेकिन जो प्राकृतिक आपदाएं हैं वह बता कर नहीं आती। अगर आप इसमें जो है बीमा करा देते हैं, जो कि बीमा का भी जो प्रीमियम है वह बिल्कुल ना के बराबर ही है, ज़्यादा आपको पैसे भी नहीं लग रहा है। वैसे में अगर आपका जो फसल है किसान साथियों किसी भी तरीके से न हो कि प्राकृतिक आपदा आ जाती है तो उसमें आपको जो है किसान साथियों एक फाइनेंशियल सपोर्ट मिलता है। कह सकते हैं कि आपका कम से कम जो कर्ज मान के चलो जो लागत आपने उसमें लगाया है कम से कम वही अगर वापस आ जाता है किसान साथियों तो वह कितनी बड़ी बात आपके लिए हो सकती है। या कोई मतलब ऐसा सर्विस नहीं है किसान साथियों कि आपको जो पैसा है वह मिलने ही वाला है। फसल खराब होता है प्राकृतिक आपदाओं के चलते, तभी आपको जो है यह जो बीमा है उसका लाभ मिलने वाला है किसान साथियों। ऐसे आपको यह बीमा का लाभ नहीं मिलने वाला। किसान साथियों मैं भी एक किसान ही हूँ और लगभग अलग-अलग कई तरह का जो फसल है वह करता रहता हूँ। प्रति वर्ष जो है किसान साथियों दोनों सीजन में मैं अपने सभी फसलों का बीमा अवश्य कराता हूँ और कुछ न कुछ जो है किसान साथियों इसमें अगर बीमा कराए हैं तो कुछ न कुछ आपको इसमें जो लाभ है वह मिलने ही वाला है। मैंने सोचा किसान साथियों कि यह इम्पोर्टेंट जानकारी मान के चलो या फिर जागरूकता जो है फैलाना चाहिए, आसपास के किसानों को भी मैं जो है बिल्कुल बीमा कराने का सलाह करता रहता हूँ।
और जो है किसान साथियों, साथ में जितने भी मैंने एप्लीकेशन ऐप के बारे में बात की है और जो toll free number की बात की है किसान साथियों, website का जो लिंक है वह पूरे नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप वहां पर किसी भी तरीके से कोई भी जानकारी बहुत ही आसानी का साथ ले सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कर अन्य किसान साथियों तक शेयर करें और फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।